Hello guys, welcome to my kitchen channel. तो आज की मेरी रेसिपी है kadhae mutton की रेसिपी, जो बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से आप अपने घर में बना सकते हैं। मटन बनाने के लिए मैंने इन मसालों का यूज किया है। कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे तेल, दो तेज़पत्ते, खड़े गरम मसाले, साथ में जीरा, और इसे हम अच्छे से भून लेंगे बिल्कुल। इसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ चार बड़े प्याज, जिसे मैंने कटिंग करके रखे हुए थे, और इन प्याज़ों को बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे हम। मैंने यहाँ थोड़ा सा काली मिर्च और धनिया को अच्छे से कूट लिया है दरदरा, और इसे मैं डाल रही हूँ। इसे डालने से मटन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। प्याज भी अच्छे से भुनने लगा है और इसकी क्वांटिटी भी बिल्कुल आधी हो चुकी है। देखिए बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मटन। मटन मैंने यहाँ 500 ग्राम लिए हैं। साथ में मैं डाल रही हूँ नमक, ताकि मटन को गलाने में हमें आसानी हो। बहुत कम समय में मटन बन के तैयार हो। तो चलिए हम इसे ढक ढक के भुनेंगे ताकि मटन गलने में ज़्यादा टाइम ना ले।
इसे हम अच्छे से भून लेंगे बिल्कुल। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। हल्का सा पानी, साथ में हल्दी, काश्मीरी मिर्च। काश्मीरी मिर्च डालने से सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है। और इन मसालों को बिल्कुल अच्छे से हम भुनेंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो तब तक हम इन मसालों को भुनेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कस्तूरी मेथी पत्ता, साथ में mutton masala, एक टमाटर से डाल के हम बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और पानी डाल डाल के ही मैं इसे भुनूँगी ताकि मसाले जो है बर्तन में चिपके नहीं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मटन की चर्बी। चर्बी को आप बाद में ही डालें, पहले अगर आप डालेंगे तो ये गल जाएगा, इसलिए चर्बी को हम बाद में ही डालेंगे और डाल के हम इसे भी अच्छे से भुनेंगे। तो चलिए इसे हम ढक ढक के भूनते हैं मसालों को। मटन अभी पका नहीं है।
अब मैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल रही हूँ और इसे हम लो फ्लेम में कम से कम तीस मिनट के लिए इसे पकाएंगे। तो चलिए चेक करते हैं मटन पका है कि नहीं। बहुत गर्म है तो इसे तोड़ने में भी दिक्कत हो रही है। मटन पक चुका है और इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च कटी हुई, साथ में मैं यहाँ डाल रही हूँ कटे हुए धनिया पत्ता। इसे ढक के हम और दस मिनट पका लेंगे। और ये हमारी रेसिपी बिल्कुल बन के तैयार है। बिल्कुल इजी और आसानी तरीके से आप इसे घर में बना सकते हैं और इसका स्वाद ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। Thank you.